प्रणाम दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल सहीत्य सादर में दोस्तों आजवे आपके लिए लेकर आई हूँ लेखक शानी की लिखी कहाने एक नाओ के यात्री किर्दी मारे उच्छुकता के फिर खड़ी हो गई ये पाँच्वा मरतबा था लेकिन इसबा लगा कि सीटी की आवाज सचमुर्दूर से काफी नजदिक होती आ रही है और गाड़ी प्रेटफॉर्म में प्रविश करे इसमें जादा दिर नहीं गवराहट ये चेहरे का पसीना पोंचने के लिए उसने रुमान टोटोला में मुसाफिरों तथा सामान लदे कूलियों की भगदर मच गई हलो सैसा उसी समय अपने कंधे पर पड़े इस पर से किर्थी चौंकी चौंकी ही नहीं धक्सी रह गई श्रंड के छोटे से खंड में लगा था कि कहीं रजजन ही नहों पर थी वो मिसिस मित्तल अरे किर्थी ने जल्दी से हाज जूड़े कहां जा रही है भूपाल मिसिस मित्तल ने इतने सहज भाव से कहा जिसे उनका भूपाल जाना रोज रोज की बात हो और तुम उनके आखे बार बार कमपार्टमेंट की और बढ़ते अपने कूली की ओर लगी हुई थी रजजन आ रहा है मिसिस मित्तल के नए रूप वाले प्रभाव से मुक्त होने के लिए किर्थी एक सांस में कह गई वैसे पिछले कई घंटे से ये हवा कि उसे भीतर-भीतर तंग जरूर कर रहा था लेकिन इस परल मिसिस मित्तल के अतिरिक तो वो और कोई बात नहीं सोच रही थी बरसो बाद उन्हें इतना सिंगार-पटार की ये किर्थी देखे और खुद उनकी जबानी भूपाल जाने की बात सुने तो अविश्वास के कहा गुंजाईश रह जाती है अच्छा रजजन की बात सुनकर एक पाउं से जमी और दूसरे से उखड़ती हुई मिसिस मित्तल ने अपने आखों को और फैला लिया पूछ रही थी इसी गाड़ी से हाँ लेकिन रजजन को लेन की तो कहीं दिन हो गए न जाने कोन कह रहा था की उसे दिल्ले रुकना पड़ गया आगे कुछ अप्रिये न सुनना पड़े सोचकर किर्थी ने जल्दी से कह दिया फिर उन्हें देखती हुई जबरन मुस्कुराई गाड़ी तब बेतरह चिंगारती और धड़ड़ाती हुई प्रेटफोर्म में प्रविश कर रही थी अच्छा लॉट कर मिलेंगे कहेकर मिसेस मित्तल कब बढ़ गई ये किर्थी ने गाड़ी की हड़ड़ी में नहीं देखा उसकी गबराहट अप पहले की अप्रिक्षा कहीं गुना बढ़ गई थी पसीना, गले का सूखना और हलक में चूबने वाले काटे उसे अपनी स्थती उस दिन जैसे लग रही थी जब अंतिम परिक्षा का परिणाम आने वाला था और उसे अकबार की प्रतिक्षा थी उच्सुकता की मारी वो उस दिन भी स्टेशन आ गई थी वो आगे चली जाए क्या भीड या धक्का पेल की परवा किये बिना निकल सै एक बार किर्थी ने सोचा लेकिन एक सीरे से दूसरे सीरे तक उमरते लोगों के सैलाब को देखकर हिम्मच छूट गई वहाँ भी एक जगे खड़े रहने के बावजूद वो नाहक कहीं धक्के खा चुकी थी और रजजन को पहचान भी सकेगी पिछले कहीं दिनों की तरह आज फिर आशंका उठी अत्वा क्या उसे दूर से ही दिखकर रजजन पहचान लेगा साथ साल का अर्शा कम नहीं होता इतने में कल तक की बच्ची जवान हो जाती है जवान के पाउं धलवान तक पहुच जाते हैं और बूढे कई दिनों के चुने हुए उस स्थान पर खड़ी थी जहां से ट्रेन के लोग और बाहर जाने का रास्ता दोनों ठीक ठीक दिखाई दे सके बीड रोज जैसी थी गए साल जैसी या शायद गुजरे हुए उन सातो बरस जैसी कोई भी मौसम हो चाहे जैसा देनिया घड़ी यात्राओं को क्रम कभी नहीं टोटता अब भी स्टेशन आओ बीड का एक ही रुप दिखाई देता है अपने अपने सामान मित्र या परिवार से लदे फदे लोग जो जाने कब से चड़िया उतर रहे हैं प्लेटफॉर्म में प्रतिक्षा करते वही आत्मी और प्रीजन जिन में से कुछ तो खील उठते हैं और अनेक रजजन फर्स्ट क्लास के एक कमपार्टमेंट से किसी स्वस्थ से युवक को उतरते देख किर्थी के मुँसे न केवल यह आवाज निकली बलकि वो जपटती हुई उधर ही बढ़ गई थी पर जहेब कर दूसरी ओर देखना पड़ा और भला कूली के पीछे-पीछे कौन जा रहा था वो ग्रे कलर के सूट वाला ठेले के पास खड़ी इस कट वाली लड़की के पीछे वो वो फिर यह गुजरने वाले चेहरे को जल्दी-जल्दी जपकती आँखों से पकरने की कोशिश और पीछा क्या आज फीरा के लिए लोटना होगा अंतमे गेट के पास खड़े आखिरी समूख को देखते हुए किर्टी ने सूचा फिर पापा की उन्हीं आखों का सामना जनसे किर्टी को दहशत होती थी फिर मा का वही विसूरना जिसे सुनकर उसकी आखे गीली होती थी पार से निकाल कर वो हाथ की इशारे से पूछ रही थी क्यों अर्थात रज्जन नहीं आया किर्टी कई पल निरुतर सी खड़ी मिसिस मित्तल को देखती रही फिर जब कुछ नहीं सुझा तो हवा में हिलते सेंक्डू रुमालों के बीच एक हाथ अपना भी उठा कर वो योहीं हिलाने लगी जैसे मित्तल को छोड़ने स्टीशन आई हो गुड लग गुड लग और किर्टी ही नहीं पिछले कई दिनों से सारा घर इसी तनाव में लटका हुआ जी रहा है तेरह दिनों पहले मंगलवार को रजजन ने बंबई में लेंड किया था और उस दिन यहां घर भर की बेचेनी सीमा पर पहुँच चुकी थी बेटी कितने बजे हैं पापा ने उस दिन किर्टी के कमरे में तीसरी बार आकर पुछा था चार बस दो घंटे और हैं पापा ने अपनी जोती हीन आखों से एक और ताकते हुए कहा था छे बजे रजजन का जहाज किनारे आ लगेगा तो कौन तुमसे वो तुरंता मिलेगा यही बात जब उन्होंने फिर आदा घंटे बाद और साथवी बाद दोहराई तो मा एका एक जल्ला पड़ी थी क्योंकि पापा की बैचेनी उनसे नहीं सही जा रही थी अपने नगर से साथ सो मेल दूर रजजन बंबई में उत्तर रहा था चाहने पर भी उसके लिए इस भागोलिक दूरी को लांकर फोरुन आ मिलना संभव नहीं था लेकिन घर में ऐसी भी आकुलता समाई हुई थी मानो छे बजे की ट्रेन से वो सीधे यहीं पहुँच रहा हो यो रोज सुबर सबसे पहले पापा ही उड़ते थे लेकिन उस दिन उन्होंने अपने साथ साथ सभी को जल्दी जगा दिया पहले मा, किर्ती, फिर शुभा यहां तक की छड़ी टेकते टेकते जाकर आउट हाउस में रहने वाले श्यामलाल को भी उन्होंने सोने नहीं दिया था आज रजजन पहुँच रहा था इस वाक्य से वो दिन शुरू हुआ था और सारा दिन घीसे हुए रेकॉर्ड की तरह घर के कोने कोने में वो वाक्य बच्टा रहा था फिर इस रेकॉर्ड से चूटने के बाद पती पतने के बीच रजजन की पुरानी स्मृतियां दोराई गई थी उसकी कुछ आदितों, विशिष्टाओं और गुणों आदी के चर्चे हुए थे वो रात किर्थी को बड़ी देर तक पापा के जागने की हार्ट मिलती रही थी साथ वर्ष पहले जब रजजन इंजिनिरिंग के एक डिप्लोमा के लिए इंगलेंड जाने लगा था कि विदेश के अकेले पंसे डर लगता था फिर अध्यान के दोरान इधर या उधर का कोई तनाव न रहे और पती-पत्नी दोनों मिलकर वो समय काट आए एक उद्देश शायद ये भी था लेकिन ढाई के बदले तीन वर्ष हो गए और रजजन लोग नहीं रोटे फिर ये सूशना आए कि रतना को भी वहाँ रेडियो में नोकरी मिल गई है और दोनों मिलकर काफे कमा लेते हैं रजजन के शुरू-शुरू के पत्रों से अवश्य लगता था कि उसे कहीं न कहीं वापस लोटने की उच्सुकता है पर बाद में वह इस टर्म में सोचने लगा था कि भारत में अगर वैसी अच्छी नोकरी न मिली तो और इस बीच कई बड़ी-बड़ी और अप्रत्याक्षित घटनाय हो गई थी शुभा के बाद वाला भाई जाता रहा था किर्थी से बड़ी बहन नली नी ब्या होकर बनारस चली गई थी पापा सरकारी नोकरी से रिटायर होकर घर बैट गए थे और इन में सबसे बड़ा हाथसा ये हुआ कि पापा की आँखें अकस्मात जाती रही मुझसे बड़ा अभागा और कौन होगा इस खबर के मिलते ही रजजन ने बेहत कुदुखी स्वर में लिखा था कि इतनी बड़ी बात हो जाये और मैं आपके पास न हो सच मुझ मैं नराधम हूँ या या मेरे पुर्व जन्म के पापो का फल है कि इतना सब होने के बाद भी मैं आपसे हजारों मिल दूर पड़ा हूँ लेकिन पापा आप चिंता मत करें मैं आज कल में यहां के आई स्पेशलिस से कंसल्ट कर रहा हूँ मुझे विश्वास है कि जिस दिन आपको यहां ले आऊंगा सब ठीक हो जाएगा ख़त सुनकर पापा रो पड़े थे किर्टी से पत्र लेकर कुछ देर वे उस पर यूँ हाथ फेरते रहे मानों उगलियों में आख उतर आई हो फिर भर्राय कंट से उन्होंने इतना ही कहा था किर्टी की मा इश्वर की सौगंद अब मुझे आखों का अफसोस नहीं रहा और उस दिन कई महीनों के बाद समूचे घर के लोग पापा के कमरे में इखटे हुए थे उन्हें घेर कर किर्टी, शुभा और मा सभी बैठ गई थी और पापा ने अपनी आदत के नुसार नौकरी के दिनों वाले बरसो पुराने किस्से सुनाय थे वे किस्से जिन्हें इस से पहले भी कई बार उन्होंने सारे घर को सुनाय था गेट के बाहर ही किर्टी ठिटक गई तीन-चार दिनों से यही हो रहा था स्टेशन से लोटने में पेदल तय करने वाला रास्ता चाहे जल्दी से कर जाए घर आते आते कदम अक्सर धीमे पड़ जाते हैं गेट में से गुजरते वक्त लगता जैसे किसी ने पाउं में पत्थर बांदिये हो और बात बिल्कुल नहीं नहीं थी लेकिन आज से पहले किर्टी ने अपने को इतना अवश कभी महसूस नहीं किया था उसे लगा कि दिन भले ही ब्रह्म होता रहा हो आज की स्थती दूसरी है आधार ही नहीं सही जाने क्यों वो बहुत जोर से महसूस कर रही थी कि रजजन जरूर आ गया है और भीतर प्रविश करके ही वो देखेगी कि वो पापा के पास बैठा हुआ है बहुत मुम्किन है कि स्टीशन की भीड भार में वो मिस कर गई हो या उसने पैचाना ही नहों और रजजन निकल गया हो मटियाले अंधेरे से गिरी हुई शाम हवा में हलकी सी खुनकी थी छिटपूटिया एकका दुका घरों की बत्या मुहले की सभी अंधेरे और निर्जन को उनों को गूर रही थी ऐसे में बेहत मधिन रोशनी में डूबा हुआ अपना मकान एक शौन के लिए किर्ती को भूता और रहल से मैसा लगा इस सारे घर में अंधेरा क्यों कर रखा है वो मन ही मन ज़लाई इतने दिनों बाद रजजन आये और फिर भी उजाला न हो और आज शामलाल बेवक्त कैसे वो चोकी साइकिल लेकर दूसरे गेट से जल्दी जल्दी वो निकल गया किर्ती का जी अचानक जोर-जोर से धड़कने लगा लंबे-लंबे डग से धर धड़ाती हुई वो आहाते का भीतर वाला मैदान चोटा बगीचा और दालान पार करती हुई भीतर चली गई पर कहीं कोई न था न कोई होल डाल, सूटकेस, न किसी विदेशी स्लीपो वाली अटेची वही रोज का मध्यम रोशनी वाला बड़ा मकान जिसमें तीन-चार लोग ऐसे खो जाते हैं कि पता ही नहीं लगता किर्ती लंबा और सक्रा गलियारा पार करवर दूसरे छोर वाले कमरे की ओर जाना चाहती थी कि चौक गई अंधेरे गलियारे में मा प्रेत की तरह खड़ी थी कौन उसी समझ सैसा पापा के कमरे से अधीर सी आवा जाई क्या किर्ती आ गई किर्ती हाँ किर्ती आ गई दो शणों की चुपी के बाद भी मा ने घसीरती हुए शब्दों में जवाब दिया इस बीच के वल एक बार उन्होंने किर्ती की और देखा फिर हट गई और बस किसी ने कुछ न कहा और न कुछ सुना जैसे न अब तक किर्ती की प्रतिक्षा थी न उसके साथ बंधी हुई कोई आशा पिछले बारा दिनों से इस समय सारा घर कंठों में प्राण लिये बैठा रहता था पल-पल किर्ती की बाड देखी जाते थी पहले दो दिन स्वैम पापा स्टेशन तक चले गए थे बंबई से आने वाली कई गाड़िया उन्होंने देखी थी वो तो बाद में पता चला था कि रजजन यहां आने के बदले सीधे दिल्ली चला गया था रतना के घर और कई बार बदले हुए तथा स्वैम निर्धारित की एक कारिक्रम के बावजूद और ते रहवे दिन भी रजजन का पता नहीं अपने कमरे में पहुँचकर बड़ी देर तक किर्टी को लगता रहा कि आज भी माँ जरूर दबेपां आएगी शायद और दिनों की तरह पापा की कान बचा कर धीरे से कहे किर्टी जा रजजन को एक तार और करा इतने तो खेल बना रखा है अरे अगर यहाँ ना आना था तो ना आता लिख लिख कर सब को परिशान करने की क्या जरूरत थी पिछले दो तार ऐसे ही हुए थे और गये दिन जो ट्रंक लगाया गया था उसके पिछे भी यही था पर सचमुच मा नहीं आई खाने की सुचना लेकर शूभा पहुँची थी आज मिसस मित्तल मिल गई थी खाने की मेस पर जब वही तनाव गिद्द के डैनों की तरह मंडराता रहा तो किर्टी ने केवल बात करने के लिए सप्रयास बार शुरू की थी कहां? उदासिन भाव से मा ने पुछा स्टेशन पर अच्छा? वो भोपाल जा रही थी कहकर किर्टी ने ततकाल माखी और देखा उसका अनुमान ठीक था मिसिस मित्तल के साथ भोपाल का नाम सुनते ही मा बे तरह चौकी मूग की तरफ बढ़ता उसका हाथ सहसा रुख गया जैसे अच्छच भरी घटना के खबर दी गई हो साश्च जी पूछा किस ने कहा? वो खुद कह रही थी विश्वास करने के प्रयास में मा किर्टी को घूरती रही एक्षण के लिए उनकी आँखों में अजब सा भाव तैर गया जाने वो छोटी से खुशी का था या अचानक लगे हलके से धक्ये का किर्टी से आँखे हटा कर ठिटका हुआ जूटा हाथ लिए दो एक पल वो अंधेरे कोने को घूरती रही फिर यही होता है कभाव लिए चुपचाप खाने लगी उस दिन जिसने मिसिस मित्तल का उतना दुरण सुरूब देखा हो उसके लिए सचमुची विश्वास करना कठीन है कि आखिर वो उस बिंदो पर आ गई जिसका बर्सों से वह अकेले दम पर विरोध कर रही थी यो पडोसी जिसी पडोसी मिसिस मित्तल नहीं थी एक तो घर उनका दूर था तूसरे सुभाव से वह रूखी और घमंडी लगती थी शायद इसलिए आने के बाद भी काफी अर्से तक सभी से अपरिचय बना रहा लेकिन जब किर्थी से परिचय हुआ तो सारी दूरी तो जाती ही रही वो रहसे भी नहीं रहे गया जो उनके बारे में पहले दिन से मुहले ही नहीं सारे नगर में बना हुआ था सीधे साधे ढंग से एक कमरा लेकर वो अकेली रहने लगी थी। अकेली ही नहीं, अलग थलग और सभी से कटी हुई। शायद इसलिए लोगों में काना फूसियां थी कि क्या कोई जवान औरत किसी नए शेहर में अकेली जान रह सकती है। मिसिस मित्तल अगर सचमुच विवाहिता या सुहागन है तो कभी उनका पती उनके पास क्यूं नहीं आता। अत्वा, पिछले तीन बरसों में एक भार भी अपनी पती के पास भूपाल क्यूं नहीं गई। और समझ में नहीं आता कि लोगों को दूसरों की जिन्दगी में इतनी दिल्चस्पी क्यूं होनी चाहिए। किर्थी से पहली या दूसरी भेट पर ही अत्यंत दुखी होकर मिसिस मित्तल ने कहा था। क्या मैं हर किसी को ये बताती फिरू कि मैं ब्याता या सुहागन हूँ कि हम पती-पत्नी में कितना प्यार था। महिश ने अचानक कैसे मेरे साथ धूपा करना शुरू कर दिया और कैसे अलग होकर मैं इसी बात पर आज तक उससे लड़ रही हूँ। और उसी दिन किर्ती ने पहली बात जाना था कि इस भूख मरी दुनिया में आज भी ऐसे लोग हैं जो तूट भले ही जाये, जुकना या समझोता करना नहीं जानते। अगर प्रीम विवा के साल दो साल बाद ही रमेश किसी रूप जाल में उलचकर नए अफेर में फस जाये, तो मिस्स मित्तल जैसी कोई भी स्वाभी मानी और और क्या कर सकती थी। किर्ती को लगा जिसे वह अकेली नहीं, चुपचाप को और उठाती हुई, मा भी आज उसी दिन की बाद सोच रही है। उस दिन जब शोभा के वर्दे के बाद मिस्स मित्तल आई थी। घर में बीती हुए एक छोटे से उत्सव के अवशिशों के बीच उस दिन मा को जाने क्या सुझी कि ट्रंकों में एक जमाने से बन धेर सारे पुराने और कीमती कपड़े वो निकाल लाई थी। फिर उन्हें मिस्स मित्तल के सामने फैला कर बैठते हुए पूछा था। तुम्हे रफू करना आती है। मिस्स मित्तल ने हसकर नहीं कर दिया। ये कपड़े मेरी शादी के हैं। मा बोली थी। कुछ शायद उससे भी पहले के है। रखे रखे फटते देख जी दुखता है। तो जानती हूँ क्या करती हूँ। रफू कर करके फिर से सहेश देती हूँ। मेरी तो अप पहनने की उम्रे नहीं रही। किरती नलीने से प काड़ी का पल्ला लेकर उन पर किया हुआ सोने चांदी का काम देखने लगी थी। तुम भोपाल कब जा रही हो और बीच में बिलकुल अचानक बिना किसी प्रसंग के मा ने पूछ दिया तो किर्टी ने स्पष्ट देखा कि मिसस मित्तल का चहरा एकदम उतर गया है। अपन में ये सब तो चलता रहता है। तुम अकेली कहां तक लड़ोगी। किसी चीज से अगर सचमुच प्यार हो तो प्यार हो या वो किमती हो तो तूट फूट जाने पर भी उसका मोह नहीं जाता। मुझे देखो। और फिर पुराने कपड़ो वाले उधारन के अतिरेक्त उन उन्होंने आसो पहुँचे थे। क्रोध और अपमान से तमतमाया चहरा लिये वो बड़ी देर तक चुप रही थी। और जब मा केही स्वर में किर्ती ने तसल्या देनी चाही तो आवेश में आकर उन्होंने अपने जूडे में खूसा फूल निकाल लिया था। कुछ देर उनकी पंखुडियों को सहलाती रही थी। मानो कोई गहरा सा जवाब देने के पहले अपने शब्दों को तोल रही हो। अंत में उसकी एक पंखुडी को नाखून से चिरकर भरे गले से पूछा था। इसे रफू कर सकती हो। और किर्ती को हाथ खीशते हुए देखकर माने सैसा टोक दिया। तूने तो कुछ खाया ही नहीं। बस। किर्ती अनमने भाव से उठी और हाथ दोने के लिए वाश बेसिंकी और बढ़ी। सोने से पहले बत्ती बुझा देना। जाती हुई किर्ती को माने रोज की तरह हिदायत दी। नाहक मुझे परशान होना पड़त है और शोभा अगर जीद करे तो अपने पास ही सुला लेना। अच्छा। रजजन के बारे में कोई बात नहीं एक भी शब्द नहीं। रात कई बार किर्ती को ब्रहम होता रहा कि मा उसके कमरे में आई है। वो कई बार अचकचा कर उठी। लेकिन रात के सननाटे में वो आया तो तब जबकि उसे लेने के लिए घर की दहलीस पर भी कोई नहीं था। सुभा के तीन बजे थे और सारा घर सो रहा था। किर्ती से खबर सुनते ही पापा हडबडा कर उड़ बैठे। अपनी छड़ी के लिए एक पल वो हवा में हाथ चलाते रहे। फिकेना के जवान पत्तों की तरह बाहे फैला कर थर-थराते हुए खड़े हो गए। रजजन ने आगे बढ़कर उनके पाउं चुए। पीछे पीछे रतना थी। तुने तो बड़ा इंतिजार कराया। अपने चरन चुए जाने के बीच मा कहना चाती थी। यहां तो कई दिनों से यह हाल है की। पर कहा नहीं गया। किसी से कुछ नहीं कहा। तभी वहां शुभा आ गई। पर सो बाद हमुम्र भाई भेनों के मिलने का शोर सारे घर में गूंचता हुआ पासपड़ुस तक जा पहुँचा। अरे शुभा तू इतनी बड़ी हो गई। और क्या उतनी ही बनी रहेगी। मा बोली। रतना तुम्हे आद है। रजन ने कहा। यह इतनी सी थी। और किर्टी को देखो। कमबक्त अच्छी खासी महीला बन गई है। और जो मैंने एमेक पास कर ली है वो। किर्टी बोली। लेक्चर हो गई हूँ वो। तुम लोगों के बराबर कमा आने लगी हूँ वो। इन में से किसी की बधाई नहीं। रजन इस बार तो मुझे भी अपने साथ इंगलें ले चल। अच्छा अच्छा रजन ने चुडाया। कभी आईने में अपनी शेकल देखी है। और उस धमा चौकडी में किर्टी के अतिरिक्त किसी ने नहीं देखा कि पापा की उठी हुई बाहें कैसे नीचे गिर गई। देखो मैं तुम सब के लिए क्या-क्या लेकर आया हूँ। फिर बीच में ही उठकर रजन ने ट्रंक खोला और मा की मना करने तथा ये कहने के बावजूत के दिन में देख लेंगे। उसने एक एक करके सारे चीजे उत्सापुर्वक फैला दी। पापा के लिए उनी कोट, मा के लिए कारडिगन, शोभा के लिए नए प्रकार के खिलोने और किर्ती नलीनी के लिए स्वेटर तथा स्कार्फ। रतना ये बताती रही कि उन प्रिजेंट्स के एक एक पीस के लिए उन्होंने लंदन क पापा के लिए कृते कि कितनी दुकाने देखी थी और कितने अंबार में इसे पसंद किया था। पापा जोती भी इन आखोंसे अपने ही परिवार को घूरते हुवे अपरीचितों की तरह सुन रहे थे। अगला दिन किर्ती के घर ऐसे आया जैसे बरसों पहले कभी आया कर सुभा से मिलने बैठने वालों का ताता लग गया। उनमें पापा के मित्र थे, मा की परिचित महीलाएं थी, किर्टी शुभा की सहेलियां थी और सबसे अधिक संख्या थी रजजन के उन दोस्तों की जिनके साथ उसने बचपन और स्कूल के दिन गुजारे थे। अब तो थुमारा साथ भी फिजूल है। दो फर कुछ दिन रात के संख सक बेंटने वाले शर्माजी ने कहा, तो पापा एका एक चोगे। क्यों? अरे भाई, अब तुम यहां हो ही कितने दिन? दूसरे मित्र सकसेना ने कहा, चन दिन ही तो हो, रजजन आ गया है, तुम्हें अपने साथ ले जाए बिना थोड़ी मानेगा। अच्छा वो, पापा सांस छोड़कर धीरे से रात भरी हसी हसने लगे। देखो, क्या होता है, पीछे तो वो बहुत दिनों से पड़ा है, मैं ही अब तक चुप बैठा रहा। कभी सोचता हूँ कि रजजन की बात मान लो, कभी हिमत नहीं होती, इसी चक्कर में मैंने यहां किसी डॉक्टर को भी नहीं दिखाया। सच पूछिये तो शर्मा जी, अपना देश छोड़ने के नाम पर ही जे कचोड़ता है। तो कौन हमेशा के लिए जाना है, शर्मा जी बोले। आखे वापस मिल जाए, तो चले आना। पापा को सोचने लगे, मानों उसी समय निर्नाय कर रहे हों कि उन्हें रजन के साथ जाना है, अथवा नहीं। निश्य ही शर्मा जी, सक्सेनाया सभी लोगों को लग रहा था कि रजन के आने का अर्थ ही उनका जाना है। पत्नी बच्चे ही नहीं, स्वयम उन्हों ने ये बात कहीं लोगों से कह रखी थी। लेकिन आज जिस वास्त्विक्ता का पता शर्मा जी, सक्सेनाया बाहर वालों में से किसी को नहीं था, उसे याद कर उन्हें अजीब सी व्याकुलता हो रही थी। मन की चिकनी और बेहत बिचलन भरी दिवार पर जो साप की तरह चड़ और गिर रहा था, वो ये भय था कि रजन कहीं अपने पत्र की बात भूल तो नहीं गया, क्योंकि आने के बात से आखों के बारे में आपचारिक सी पूश्टाच के अलावा और कोई बात नहीं हुई होगी, लड़का है, बरसो बाद आया है, पहले उसे दम मारने की फुरसत तो मिले, रात को जब माने उनसे खाने के लिए कहा, तब भी वो शायद उसी मुद्रा में थे, बोले, रजन को आने दो, उन लोगों का कोई ठीक भी है, माने कहा, सेहर सपाटे को गये है, जाने कब आते हैं, आखिर आएंगे तो, पापा बोले, किर्टी शोभा को भूख लगी हो, तो खिला दो, पर जाने क्यों, भूख किसी को नहीं थी, पिछले रात की तरह सभी उस रात भी ग्यारा बजे तक रजन रतना की प्रतिक्षा करते रहे, इस कोशिश में शोभा भूकी ही सो गई, तब भी उठाय नहीं उठी, जब लोग लोट आये, पार्टियां और पिक्चरें, पहली दोफर को छोड़ कर तीन दीनों में न कोई रात खाली गई, न कोई दिन, पार्टियों और पिक्चरों का सिलसिला मुदवातिर चला, और रजन को लगता रहा कि कुछ देर से घर आकर उसने सचमुझ गलती की है, नगर में दोस्त या मिलने जुलने वाले क्या एक दो थे, उन्हें आसानी से निप्टा दिया जाता, वहां तो जिसके साथ कोता ही करो उसे ही शिकायत हो रही थी, रजन जाने की कह रहा था, उस रात किरती ने पापा के कमरे में मा को कह किते हुए सुना, किसके जाने की, पापा ने चौक कर पूछा, मेरे लिए है, नहीं, दूसरी और देखकर मा धीरे से बोली, उसके अपने ही जाने की बात थी, कह रहा था उसे जल्दी लोड़ना है, और दिल्ली में भी एक दो दिन का काम है, बड़ी देर तक पापा ने यह लोग नलीनी के पास बनारस जा रहे थे न, अब नहीं जा रहे हैं, क्यों? वक्त नहीं है, मा बोली, मामा के पास जैपूर जाने वाला प्रोग्राम भी सुना, रद्द कर दिया, रद्ना कह रही थी कि उनके प्रिजेंट्स बिजवा दें, देखते हो इतने वर्षों बाद आया है और बेहन से मिले बिना चला जाना चाता है, सोचो, नलीनी क्या कहेगी? कुछ देर पापा और चुक रहे, रजजन और कुछ कह रहा था क्या? कब? कहकर मा ने पापा की और देखा तो, लेकिन दूसरे हिशन संभल भी गई, अपने ही प्रशन को समेटते हुए बोली, अरे, उसे मेरे पास बैठने या बात करने की फुर्शत कहा है? कल ये जरूर पूछ रहा था कि पापा को कोट पसंद आया क्या? और तब चारपाई बजने के आवाद से किर्टी ने अनुमान लगाया कि पापा ने फिर वही बैचेन करवट बदली है. स्टेशन से बाहर आकर किर्टी ने मुक्ती की सांस ली. उसे लग रहा था जिसे एक लंबे समय के बाद किसी भायंकर तनाव से छुटकारा मिला हो. अजीब बात है कि रजन और रतना को गाड़ी में बैठते देख उसे जरा भी कचोट महसूस नहीं हुई. उसे कुछ वैसे हलकेपन का हैसास हो रहा था जैसे किसी छोटी हैसित के आदमी को बड़े महमानों को विदा करने पर होता है. चलने से पहले रजन और रतना दोनों ने अलगाओ और विच्छो के आपचारिक शब्द कहे थे. लेकिन किर्टी से कुछ भी नहीं कहते बना था. उसने लाग चाहा था कि रजन की बात रख ले. कहीं बार रतना के सामने उसने भूमी का भी बांदी थी. लेकिन लगा था जिसे भीतर कहीं से विद्रो हो रहा है. और वो उसके सामने गुटने टेक कर अवश हो गई है. किर्टी, तु मेरी एक बात मानेगी? प्लेटफॉर्म पर रजन ने किसी बह है और समझदार भी. ये मदर फादर को क्या हो गया है? हम लोग इतने इतने बरसो बाद आए, लेकिन लगा जिसे किसी को खुशी ही नहीं हुई. सारा वक्त पापा उखडी उखडी बाते करते रहे और मा का मुँ सूजा रहा. मैं तो खेर घर का हूँ, शिकात करके भी कहा जाओंगा. रतना के दिल को इससे बड़ा धक्का लगा है. कह रही थी कि इतनी भावना से लाए हुए प्रेजेंट्स किसी ने अप्रिशेट तक नहीं किये. पापा ने तो कोट को छू कर भी नहीं देखा. तू अगर उन्हें बातों ही बातों में ये विश्वास दिला द कि उन्हें प्रेजेंट्स से घर भर के लोगों को कितनी खुशी हुई है तो? उसी क्या हो गया था? किर्टी ने सुचा. रज्जन का इतना सा आगरह रखते उससे क्यों नहीं बना? जूट ही सही क्या वो रतना से नहीं कह सकती थी? और भला तुम से क्या कह रही थी? अचा उसके उपस्तिती वो इतनी देर से कैसे भूला बेटी थी? और कौन क्या कह गई थी? कौन? हाँ, मिसिस मित्तल. स्टेशन पर मिलने के बाद से वे लोग उन्हीं की बाते कर रही थी. चाहे अंचाहे, जगह बे जगह, मिसिस मित्तल का ही प्रिसंग. मुझसे तो कहा था कि दो-चार रोज में आ जाएंगी. उन्होंने सभी से यही कहा था, रमासीन बोली. मुझसे भी. लेकिन मैं तब भी जानती थी कि वो लाटकर नहीं आएंगी. और इसी तरह एक दिन उनका इस्तिफा आ जाएगा. असल मैं, किर्ती, जहां तक मैं जाती हूँ, अपने किसी प चतल जैसी पड़ी लिखी महिला को चूडियों वाले एक छोटे से अप्शगून से घबराते देखा था. उसी दिन में समझ गई थी कि उनके सारे बंद तूट गए हैं. घर के लिए और कितना रास्ता बाकी है. उबी हुई किर्ती ने खिड़की के बाहर से निकाल कर गेट में से गुजरते हुए आज किर्ती के पाउं ठिटके नहीं. लेकिन कहीं अचेतन मन में बैठे हुए भाय ने अपना सिर्फ फिर उठा लिया था. वही मटियाले अंधेरे से घिरी हुई शामे, छिटपुट या इका दुका घरों की बत्यां, मुहले के सूने तथा निर्जन कोने और बेहत मध्यम रोशनी में डूबा हुआ मकान. बरामदे में चोरों की तरह प्रवेश करते हुए किर्ती को याद आया कि आज घर में शोभा भी नहीं है. रजजन रतना से मिलने आई मौसी के साथ वो भी चली गई थी. घर और उजाड हो गया. वो जानती किसी अंधेरे कोने में चटाई डाले पड़ी होगी. किर्ती ठक गई थी. अच्छा हुआ क्यार शूभा भी नहीं थी. वो चाहती थी कि मा या पापा किसी का भी सामना किये विना सीधे अपने कमरे में भागे और बिस्तर पर तूट पड़े. उसने अंधेरा गलियारा पा ठहर गई. कौन? उसी समय भीतर से पापा की आवाज आई. किर्ती भैभी चोर की तरह दिवार से सटकर खड़ी हो गई. कोई नहीं है. एक शुण बात इधर की आहट लेकर माने आश्वस करते हुए कहा. अच्छा, मुझे लगा जैसे किर्ती आ गई. सुनकर किर्ती से बिल आश्चर चकित से देखती रह गई. पापा ने वही कोट पहन रखा था जिसे रजजन के रहते उन्होंने छुआ भी नहीं था. सामने कार्डिगन पहने मा खड़ी थी. और उन्हें कंधों से पकड़े, कार्डिगन के एक-एक हिस्से को उंगलियों से टटोलते हुए आईए. और दोस्तों मेरे द्वारा सुनाई की कहानिया आपको पसंद आ रही है तो प्लीज मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों तथा परीचितों में शेयर भी कीजिए. आपका बहुत बहुत धन्यवाद.